सो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Competition Community में और संग्राम सीरीज के तहत आज हम फिर से आप सभी के समक्ष आ चुके हैं। इस अध्याय में हम देखने वाले हैं CG Geography का एक महत्वपूर्ण भाग और वो संबंधित है उद्योगों से। वैसे तो अगर आप देखेंगे छत्तीसगढ़ में औद्योगिक विकास काफी पहले से हुआ है। जब हम बात करते हैं द्वितीय पंचवर्षीय योजना की, तो सेकंड फाइव ईयर प्लानिंग के दौरान जब भारत में बहुत सारे जगह पर इंडस्ट्रीज लगाए जा रहे थे, उस दौरान छत्तीसगढ़ में भी ये लगाया गया था। और विशेष रूप से छत्तीसगढ़ को जब हम देखते हैं तो यहाँ के जब इकोनॉमी की हम बात करेंगे या यहाँ के इकोनॉमिकल डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी तीनों क्षेत्रों की हम बात करेंगे तो आपको जान के आश्चर्य होगा और ये फैक्ट पता भी होगा कि छत्तीसगढ़ में औद्योगिक क्षेत्र का जो योगदान है वो बहुत ज्यादा है, काफी बड़ा है। हालांकि हमारा जो राज्य है, हम कहते हैं कि यह जो राज्य है वो कृषि प्रधान राज्य है, भारत तो है ही, फिर भी यहाँ की अधिकांश जनसंख्या कृषि पर निर्भर है। बशर्ते यहां पर हम उद्योगों की संभावनाओं की हम यहां पर बात करने वाले हैं, साथ ही साथ क्या-क्या चुनौतियां यानी कि क्या-क्या हमारे साथ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं उसकी हम यहां पे चर्चा करेंगे। तो बेसिक जो क्वेश्चंस है वो आपको पूछा जा सकता है। इस प्रकार के क्वेश्चंस वैसे बहुत कम आपको देखने को मिले हैं, लेकिन ये इंडिया लेवल में ऐसे क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। सीजी लेवल में भी ऐसे क्वेश्चंस पूछ सकता है, चूंकि खनिजों से संबंधित क्वेश्चन थोड़ा सा आपको डाइवर्ट करके या थोड़ा सा डिटेल या थोड़ा सा डेप्थ में जाके पूछा है, जो बिल्कुल Mains लेवल का होने वाला है। इस बार आपके क्वेश्चन जो है उद्योगों से संबंधित यहां पर पूछा जा सकता है। इसमें एक और बढ़िया चीज आपका होने वाला है जो मैं आपको बता दूं, ठीक है। जैसे जब हम इसके बारे में आंसर लिख रहे होंगे, जब हम इसके बारे में पढ़ रहे होंगे, तो ये जो आंसर है ना सिर्फ छत्तीसगढ़ में उद्योगों के विकास के लिए, बल्कि अगर ऐसा आता है छत्तीसगढ़ में लौह उद्योग के विकास या छत्तीसगढ़ में पावर प्लांट के विकास या छत्तीसगढ़ में एल्यूमिनियम उद्योग या छत्तीसगढ़ में सीमेंट उद्योग, और उसमें सेम आपको दिया जा रहा है उसके विकास की संभावनाएं और चुनौतियां एंड ऑल, तो भी आप उन्हीं पॉइंट्स को ही एज it is वहां पर डालेंगे। मतलब 19-20 लगभग लगभग वही होने वाला है, 19-20 का थोड़ा सा फर्क होगा, बाकी चीजें ऑलमोस्ट आपको सेम होने वाली है, राइट। तो शुरुआत कैसी होगी मैं यहां पर आपको बता देता हूं। देखो, सबसे पहले आपको यहां पे बता देना कि भाई जितने भी आपके इंडस्ट्रीज होते हैं, जितने भी आपके उद्योग होते हैं, वो किसी क्षेत्र के आर्थिक विकास या किसी देश के आर्थिक विकास के रीढ़ होते हैं, धुरी होते हैं, ठीक है ना। तो आपको पहला लाइन तो यही बताना है कि जितने भी उद्योग हैं वो किसी क्षेत्र के आर्थिक विकास के, क्षेत्र लिखिए या फिर इसको देश लिखिए, उसके रीढ़ होते हैं, उसकी धुरी होते हैं, ठीक। पहला मतलब इनका जो योगदान है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। दूसरा आपने यहां पर बता देना है कि विभिन्न प्रकार के जो उद्योग होते हैं वो हमको क्या-क्या देते हैं, हमको रोजगार देते हैं, ठीक है, हमको रोजगार के अवसर यहां पर प्रदान करते हैं।
रोजगार के अवसर प्रदान करते हैं। हमको जो है विभिन्न प्रकार के उत्पाद यहाँ पे प्रदान करते हैं, क्योंकि उद्योगों से विभिन्न विभिन्न क्या देखने को मिलता है आपको, उत्पाद यानी कि प्रोड्यूसर्स यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, विभिन्न प्रकार के सामान आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये सारी चीजें कौन उपलब्ध करवाता है हमको? ये उपलब्ध करवाता है उस क्षेत्र में स्थापित उद्योग धंधे या इंडस्ट्रीज। Got it. अब एक मोटा मोटी चीज मैं आपको फिर से यहां पर बताना चाहूंगा, जब हम उद्योगों के बारे में पढ़ते हैं, चाहे हम नेशनल लेवल पे पढ़ें चाहे हम स्टेट लेवल पे पढ़ें, जब हम उद्योगों के बारे में पढ़ते हैं तो कुछ एक चीजें जो वहां पर आती हैं, जो पूछी जाती हैं और जो हमें लाइक पता होना चाहिए कि कुछ कुछ फैक्टर्स हैं, कुछ कुछ कारक हैं जो वहां के औद्योगिक क्षेत्र को प्रभावित करते हैं। जब हम कारकों को पढ़ते हैं दोस्तों, याद रखना, तो कारक आपके पॉजिटिव भी होते हैं और नेगेटिव भी होते हैं। मतलब सेम चीज आपके लिए पॉजिटिव हो सकता है, सेम चीज आपके लिए नेगेटिव हो सकता है, डिपेंड करता है कि उसकी उपलब्धता है या नहीं। जैसे उदाहरण के तौर पे यहां पे हम समझेंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे पूछूं या मैं आपसे कहूं कि किसी क्षेत्र के उद्योग को प्रभावित करने वाले कारकों में श्रम का क्या योगदान है, लेबर का क्या योगदान है, या श्रम को चलिए छोड़िए, हम कहते हैं पूंजी, कैपिटल, पूंजी या इस कैपिटल का क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या योगदान है। तो ध्यान से समझिएगा, अगर पूंजी है या यूं कहूं इन्वेस्टमेंट ज्यादा है, पूंजी यानी कि इन्वेस्टमेंट, जब लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे, जब हमारे यहाँ पे कोई निवेश करेगा, इसका मतलब हमारे यहाँ पूंजी है या हम इस क्षेत्र में अधिक पूंजी लगा रहे हैं, तब वहां की इंडस्ट्री बहुत अच्छे से ग्रो कर पाएगी। सिंपल सी बात है। अगर कोई वहां पर पूंजी लगाने वाला नहीं है या ऐसे व्यक्ति जिनके पास पूंजी नहीं है, दो चीज आप समझिएगा, इंडस्ट्री लगाने के लिए श्रम के अलावा जो कैपिटल की बहुत आवश्यकता पड़ती है, पूंजी की आवश्यकता पड़ती है। अगर कोई व्यक्ति पूंजी ना लगाए, अगर कोई वहां पर अपना कैपिटल ना लगा रहा हो, तो ऐसे केसेस में वहां की जो इंडस्ट्री वो थोड़ा धीरे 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 डाउन होती है और एक समय के बाद वो पूरी हट जाती है। ऐसे बहुत सारे इंडस्ट्रीज हमने देखे हैं, अभी चैलेंजेस में भी लिखेंगे, समझेंगे कि कैसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज को शट डाउन कर दिया गया, कैसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज बंद हो गई, व्हाट आर द रीजन. अब समझिए, अगर किसी चीज को आपने शुरू करी है और शुरू करने के बाद वो बंद हो रहा है, शुरू करने के बाद वो खत्म हो रहा है, it is a big challenge. ये हमारे लिए बहुत बड़ा सवाल हो जाता है। देखिए, हमने जैसे बात करी कि भाई मुझे घर बनाना है या मैंने घर बना के मुझे वहां पे रहना है, दो चीजें होती हैं। जनरली लोग घर बनाते हैं और रहने के लिए बनाते हैं। मुझे वहां पे घर बनाना है, मुझे पंद्रह बाई पंद्रह एंड ऑल व्हाटएवर, पंद्रह सौ स्क्वायर फीट में मैंने यहाँ पर जमीन ले ली और मैंने घर बनाना शुरू किया। मैंने सारी चीजें बढ़िया अच्छे से प्लानिंग करी, सोचा समझा and all everything I have done. अचानक कुछ ऐसा आता है कि मेरे परिवार के किसी सदस्य को घरेलू समस्या, सामाजिक समस्या या कुछ ऐसी समस्या, एजुकेशन, शादी ब्याह, जो भी व्हाटएवर, आठ दस लाख का वहां पे खर्चा बैठ जाता है। मुझे नहीं पता क्या समस्या थी, बस आठ दस लाख का वहां पे खर्चा बैठता है। जबकि आप साधारण तरीके से आप घर बनाना चाहते थे एक मिनिमम, एक मध्यम तरीके से, तो पच्चीस से तीस लाख का समथिंग आपका खर्चा बैठता। एक तिहाई जो हिस्सा है आपका यहाँ पे चला गया, तो आप बहुत सारी चीजें वहां पे लैक कर पाएंगे, आपको बहुत सारी चीजें पीछे छूट जाएगी और इस कारण आपका जो घर निर्माण का जो प्रोसेस है वो या तो रुक जाएगा, या तो आपको बीच में छोड़ना पड़ेगा, या तो फिर वो कंडम हो जाएगा।
सेम अब यहां पे समस्या क्या है, यहां पे समस्या पैसे की आई। अगेन यहां पर प्रॉब्लम आता है समटाइम किसी जब इंडस्ट्रीज को आपको रिबिल्ड करना होता है या नई टेक्निक नई तकनीकों के साथ चलाना होता है और हम सक्षम नहीं हो पाते, तो पूंजी की जो कमी हमारे लिए बहुत ज्यादा दिक्कत करती है। सो अगर पूंजी है, मैं बताने यही चाह रहा था, यदि ये है तो हम इंडस्ट्री को ग्रो करेंगे, मतलब ये हमारे लिए पॉजिटिव हो जाएगा, और यदि नहीं है तो यही हमारे लिए चुनौती हो जाएगी। मतलब कारक ही है जो एक अच्छी है या उसकी उपलब्धता है तो पॉजिटिव है, यदि अवेलेबिलिटी नहीं है, उपलब्धता नहीं, तो हमारे लिए नेगेटिव है। ठीक है, मैंने जस्ट एग्जांपल के तौर पे समझाया। अच्छा, बेसिक चीजें जब छत्तीसगढ़ के संदर्भ में आपसे कहा जाएगा, फिलहाल क्योंकि क्वेश्चन छत्तीसगढ़ का है, प्रश्न यह पूछा जा रहा है कि छत्तीसगढ़ में औद्योगिक विकास की क्या-क्या संभावनाएं हैं, चांसेस हैं, पॉसिबिलिटीज हैं, ऐसे फेवरेबल कंडीशंस हैं, वो आप बताने हैं, और दूसरे आपने बताने कि क्या-क्या चैलेंजेस हैं, क्या-क्या चुनौतियां हैं। सो, हमारे यहां जो बेसिक जो हमारे इंडस्ट्रीज हैं, बड़े इंडस्ट्रीज जो हैं, उसमें से जैसे कि हम यहां पर बात कर लेते हैं, इस्पात उद्योग है, जिसको लौह और इस्पात बोलते हैं, याद रखना, लौह और इस्पात, आयरन एंड स्टील कहा जाएगा। ठीक, इसके अलावा सीमेंट उद्योग आपको देखने को मिलेगा, फिर आपको एल्यूमिनियम उद्योग आपको देखने को मिलेगा, कोयला उद्योग आपको देखने को मिलेगा, पावर प्लांट यानी कि हमारे यहां बहुत सारे बहुत सारे ताप विद्युत गृह है, सीधा विद्युत गृह लिख लीजिए इसको, विद्युत गृह जो कि किस पर बेस्ड है, एनटीपीसी, प्लस बहुत सारे आपके प्राइवेट, जैसे जिंदल की आप बात कर लीजिए तो भी आपको यहाँ पे जेएसपीएल आपको देखने को मिलेगा। तो मेन तो हमारा एनटीपीसी का ही है, मेन जो है वो एनटीपीसी का है। तो ये सारे बड़े-बड़े आपको प्लांट्स जो है यहां पर छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेंगे, और क्यों ना आपको यहां पर देखने को मिले। अच्छा, आपने बेसिक चीजें ये अपने माइंड में यहां पर रखी है और इसको आप चाहे तो विस्तार कर लीजिए। देखिए, डिपेंड करता है कि क्वेश्चन कितने मार्क्स से है और क्वेश्चन में क्या चीज कितने नंबर का पूछा है, दोनों इंपॉर्टेंट है। पहला क्या बोला मैंने, क्वेश्चन कितने नंबर का है। यदि आपने कहेंगे कि सर ये सब चीज लिखनी है मुझे, 4 नंबर का क्वेश्चन है, तो विस्तार थोड़ी करोगे, आप लिखेंगे कि छत्तीसगढ़ में ये ये आपके प्लांट जैसे कि इस्पात है, सीमेंट है, एल्यूमिनियम है, कोयला है एंड ऑल, इसकी प्रधानता है, और ये बड़े एक आपके प्लांट्स के अंतर्गत आते हैं, हैवी इंडस्ट्रीज के अंतर्गत आते हैं। एक लाइन में दो लाइन में लिख के आपने फिनिश करना है यदि 2 और 4 नंबर का है। बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं जिसमें आपको पूछा जाएगा कि छत्तीसगढ़ में किस प्रकार के प्लांट्स या किस प्रकार के उद्योगों की प्रधानता है, विस्तार पूर्वक वर्णन करें, तो आपको कम से कम एक एक उद्योग के बारे में दो दो तीन तीन लाइन वहां पर लिखना पड़ेगा अगर बड़ा क्वेश्चन है तो। क्वेश्चन क्या सिर्फ उद्योगों के बारे में वर्णन करने के लिए कह रहा है तब, लेकिन मेरा प्रश्न यहां पर वो नहीं है। प्रश्न है वो क्या है, मैं तो ओवरऑल आपको रिव्यू देने वाला हूं। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि छत्तीसगढ़ में औद्योगिक विकास की क्या क्या संभावनाएं हैं और चुनौतियां, ये दो चीजों को संभावना यहां पर लिखिएगा ना, औद्योगिक विकास की संभावनाएं, कंडीशंस, फेवरेबल कंडीशंस और चैलेंजेस, चुनौतियां, हम इसकी इन दोनों की यहां पर बेसिकली बात करने वाले हैं। ठीक, आइए। सो हमने स्टार्ट यहां से करा कि किसी भी क्षेत्र के औद्योगिक, किसी भी क्षेत्र के औद्योगिक विकास में उस क्षेत्र का या उस देश का विकास होता है, या उद्योग जो होते हैं उस देश के आर्थिक विकास के ऋण होते हैं, जो कि काफी महत्वपूर्ण हो जाता है उस क्षेत्र के लिए। दूसरा आपने यहां पर बताना है कि ये जो न सिर्फ आपको औद्योगिक विकास से उस देश का या उसका आर्थिक विकास होता है, बल्कि वहां के लोगों को रोजगार मिलता है और विभिन्न प्रकार के उत्पाद भी मिलते हैं। अब सीधा ये एकदम बेसिक से इंट्रोडक्शन हो गया। फिर आप सीधा सीधा छत्तीसगढ़ वाले पॉइंट में आ जाना कि छत्तीसगढ़ में सीधा सीधा आप बताइएगा, इन छत्तीसगढ़ है ना, तीन हमारे पास सेक्टर्स होते हैं, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर। तो आप बताइएगा छत्तीसगढ़ में यहां के एसजीडीपी में, यानी कि जिसको हम जीएसडीपी भी कहते हैं समटाइम, या इसको एसजीडीपी, राज्य सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक योगदान कौन से क्षेत्र का है? द्वितीयक, लगभग 50% है, ये लगभग है ना, याद रखना, ये मोटा मोटी आपको मिलेगा। ठीक है, तो आप आधे से अधिक या आधे से अधिक ना करें, सिंपल लिख दें लगभग 50% या लगभग आधा योगदान है। मतलब अगर मैं 100 रुपए कमाता हूं तो उन 100 रुपए में से 50 रुपए जो है वो कहां से आ रहा है? वो हमारे औद्योगिक क्षेत्रों से या उद्योगों से आ रहा है। आप यह भी कहना कि निस्संदेह छत्तीसगढ़ एक कृषि प्रधान राज्य है, फिर भी यहां पर औद्योगिक विकास की बहुत संभावनाएं हैं जिनके निम्नलिखित कारण हैं। ये करने के बाद आप अगले पॉइंट पे आइएगा, तो यहां पर बताना कि औद्योगिक विकास के यहां पर क्या-क्या संभावनाएं हैं और क्या-क्या कारण हैं। ठीक है, तो आपने ये लाइन बता देना है कि निसंदेह हमारा राज्य जो है वह एक कृषि प्रधान राज्य है, किंतु औद्योगिक विकास की संभावना यहां पर भरपूर है, ये आपने बतानी है। अब हम चलेंगे कि वो क्या-क्या संभावनाएं हैं, क्या-क्या चीजें हैं जिसके तहत हम कह सकते हैं कि यस, यहां पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। ठीक, पहला कहता है स्टेबल एंड गुड गवर्नेंस, यानी कि स्थायी और स्थायी और सुशासन वाली सरकार। अब ऐसा मत बोलना अरे सर आप तो फिर ये विष्णुदेव वाला एंड ऑल ऐसा बोल दे रहे हो, नहीं, ये एक्चुअली है हमारे यहाँ, ठीक है ना। इसको आप इसलिए समझिएगा, आप जस्ट एग्जाम्पल समझें, किसी भी चीज को यदि आपको समझना होता है ना तो बस आप उसकी तुलना करें, कंपैरिजन करें किसी ऐसी रिलेटेबल चीजों से जिनसे आपके माइंड में बिल्कुल आसानी से समझ आ जाए। उदाहरण के तौर पे, क्या ये लाइन बिहार या और कुछ ऐसे राज्य जहां पर लाइक पंजाब, ठीक है, झारखंड एंड ऑल, क्या इन राज्यों के लिए ये फिट बैठता है? बोले नहीं। रीजन is that कि भाई बिहार में तो कहानी कुछ अलग है, मतलब इतने बार सरकारें चेंज हो जाती हैं। अब देखिए, मान लेते हैं सरकार ए आई, सरकार ए ने फलानी पॉलिसीज लेकर आई।
दो साल बाद सरकार चेंज हो जा रही है, भले सीएम एक ही को बनना है भैया, याद रखना सीएम भले एक ही जन को बनना है, लेकिन पॉलिसी चेंज हो गई, कुछ चीजें वहां पे बंद कर दी गई, कुछ योजनाएं शुरू कर दी गई, फिर कोई सरकार आती, मतलब दो साल ढाई साल क्या होता है ये भाई, पांच साल हमारे यहां तो पंद्रह पंद्रह साल तक रहे, पंद्रह साल के बाद फिर पांच साल के लिए भैया आए, हमारे कका जी आए, लोगों ने कहा कि अरे यार ठीक है, what ever the reason, वो चले गए। फिर अभी आए हैं हमारे साय जी, साय साय कर रहे हैं, ठीक, क्या पता अच्छा रहे तो फिर चले गए, नहीं तो फिर कका जी आएंगे वापस। तो एटलीस्ट फाइव ईयर में रहे, अगर चेंज भी हो रहा है तो। ये क्या है कि पांच साल में पांच हम सीएम देख रहे हैं या वही चेहरे को बार बार देख रहे हैं, राजनीति आ रही जा रही, लोग बदल, नहीं, ये चीज नहीं है। हमारे यहाँ एक बार इनको ले लिए, एक बार इनको लेना है तो भैया सीधा दो मैंडेट, बात खत्म, बीच वाली सरकार नहीं, राष्ट्रपति शासन जैसी कोई चीज नहीं है। तो सुशासन। दूसरा कहता है यहां पर जो है वो क्वालिटी इंटरप्टेड पावर्स है, यानी कि यहां पर निर्बाध तरीके से विद्युत प्रवाह है हमारे पास, निर्बाध विद्युत प्रवाह। और हो क्यों ना, we are a surplus state, हम जो है विद्युत का उत्पादन सरप्लस करते हैं, मतलब हम एक्स्ट्रा जनरेट करते हैं और एक्स्ट्रा जनरेट करने के बाद उसको दूसरे राज्यों में भेजते भी हैं, तो हमारे खुद के राज्य में क्यों नहीं देंगे। हाँ, कुछ क्षेत्र में इसको लेकर शिकायत जरूर है, जैसे मैं हमेशा इस चीज को बोलता हूं और मुझे बोलने में बिल्कुल भी कोई आ, ऐसा गुरेज नहीं है, क्योंकि जो फैक्ट है सो है। जैसे बिलासपुर जो शहर है वो एक ऊर्जा उत्पादन करता है भाई, सीपत जैसा जो क्षेत्र, इतना बड़ा क्षेत्र है, ठीक है, रायपुर में तो चलो नहीं भी होता, दुर्ग में भी कहां उतना नहीं होता, बिलासपुर में एनटीपीसी का सीपत वहां पर है, विद्युत उत्पादन हो रहा है एक प्रकार से आप देखें, और वहीं का एक मंगला जो क्षेत्र है वहां पर बहुत ज्यादा पावर कट होता है। ये मेरी समस्या नहीं है, ना ही मुझे इसको लाइक कुछ करना है, लेकिन ये है, ये फैक्ट है। वहां पे बहुत से लोग निवास करते हैं, वहां पे बहुत सारे कोचिंग वाले बच्चे रहते हैं, बहुत सारे हॉस्पिटल्स एंड ऑल, तमाम सुविधाएं। इनफैक्ट कई लोगों का यह कहना है कि भाई इससे अच्छा तो हमारा गांव है, हमारे गांव में लाइट, और ये फैक्ट है। तो इस चीज को सरकार को समझना चाहिए, क्योंकि जब आप रेसिडेंशियल एरियाज में आप लाइट नहीं दे पा रहे हैं, बिजली नहीं दे पा रहे, फिर उद्योगों के लिए आपके लिए कहने की चुनौती होगी, क्योंकि यूनिट रेट्स भी वहां पर ज्यादा होते हैं। तो कुछ एरिया में ये प्रॉब्लम है, बाकी ऐसा नहीं है ज्यादातर केसेस में, क्योंकि जहां पैसा है वहां सारी चीजें ऐसा कहते हैं। तो आपकी निर्बाध विद्युत उपलब्धता तो है, जरूरत है तो उसको सही ढंग से इंप्लीमेंटेशन करने की। तो इंप्लीमेंटेशन हम आएंगे उसको निगेटिविटी मिलेंगे वहां पर, मतलब सोर्सेज हमारे पास है बट हम उसका यूज नहीं कर पा रहे हैं, उसका क्रियान्वयन ढंग से नहीं हो पा रहा है, वो हमारा लैक है, वो हमारी गलती है, राइट। चलिए इसके बाद हम चलते हैं यहां पर प्रचुर या अपार खनिज संपदा। भाई छत्तीसगढ़ जो है बहुत सारे खनिज के मामले में आप देखिएगा, अब चाहे तो यहीं पर आप बता दें भाई, यहां पर लोहा है अगेन, यहां पर आपका बॉक्साइट है।
बॉक्साइट। आप खनिजों के नाम लिख दें, यहां पर चूना पत्थर है, ठीक है। आप बताएं यहां पर टिन का एक क्षेत्र राज्य है, आप यहीं पर लिख देना, कोई दिक्कत नहीं। ये सारी चीजें यहां पर आपको बहुत प्रचुर मात्रा में देखने को मिलेगी। शांत श्रम माहौल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। शांत श्रम माहौल मतलब यहां पे आप देखिएगा कुछ भी ऐसी चीजें होंगी, कोई घटना घटित होती है तो यहाँ के जो श्रमिक हैं वो सड़कों पे नहीं उतरते, मतलब वो इस प्रकार की चीजें या हरकतें आपको करते, आंदोलन करते नहीं दिखेंगे। एक आध रेयर केस होगा तो होगा, बट ऐसा आपको नहीं मिलेगा, बहुत rare, very rare, unlike other state. मैं ये नहीं कर रहा हूं कि ये कुछ गलत है या कुछ सही है, किंतु जो फैक्ट है हम उसकी बात करें, क्योंकि होता क्या चीज है देखिए, ठीक है, अगर आपका शोषण हो रहा है तो डेफिनेटली आपको आवाज उठानी चाहिए, उसके खिलाफ लड़ना चाहिए। जैसे जेके लक्ष्मी सीमेंट में कुछ हुआ था तो काफी लंबा जो मामला है तुल पकड़ा था, एग्जैक्टली क्या हुआ था नहीं पता, बट वहां पर हुआ था। सो कभी कभार मिलेगा, अनलाइक अदर स्टेट ऐसा सुनने में आता है, आप जाके देखें, I don't know it's reality और नॉट. बोकारो वाला जो रीजन है वहां पे स्टील प्लांट है, आए दिन हड़ताल, ये वो पूरा बंद, उसको बीएसपी पाल रहा है क्योंकि सेल के अंतर्गत है, तो वहां पे कुछ होता नहीं ढंग से, सारे दिन पूरा पूरे जो है पूरा ठेका जो हमने ले रखा है, मतलब हमारे उत्पादन से वो चल रहा है कह सकते हैं, ऐसा इस प्रकार का। और आपने देखा भी होगा कि बहुत सारे स्टेट में कुछ होता है तो श्रमिक इकट्ठा हो जाते हैं अपनी चीजों के लिए, ये सही भी है, लेकिन बार बार अगर हड़ताल करोगे, हर छोटी चीज के लिए करोगे तो आपका उत्पादन भी ठप होता है, काम प्रभावित होता है, तो वो चीज यहां पर नहीं है। इसलिए लोग यहां पर उद्योग लगाना चाहते हैं, इंडस्ट्रीज लगाना चाहते हैं। आपको कारण में पूछा जा सकता है कि what are the reason कि यहां पे इन्वेस्टमेंट जो है या लोग यहां पर पैसे क्यों लगाना चाहते हैं, या यहां पर ये इंडस्ट्रीज लगाने के लिए फेवरेबल कंडीशंस, यानी कि यहां के लिए आवश्यक जो कंडीशंस हैं, है ना, परिस्थितियां जो हैं वो कौन-कौन सी है। तो ये सारी की सारी जो है हमारी परिस्थितियां हैं, मतलब अच्छी परिस्थितियां, अच्छी परिस्थितियां, फेवरेबल कंडीशंस, हम इसकी यहां पर बात कर रहे हैं, ठीक है। सस्ते श्रमिक है, चलिए लेबर तो ज्यादा उत्पाद नहीं बचाते, लेकिन श्रम भी कैसे है हमारे यहां सस्ता है, है ना, तो श्रम कैसा है, सस्ता, सस्ते श्रमिक, सस्ते श्रमिक, जस्ट वेट, चलिए कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, सस्ते श्रमिक। मैं काम करता हूं पूरे को फिर से लिख देता हूं ना, डोंट वरी। क्या क्या चीजें हमने देखी यहां पर, पहला है स्थायी और सुशासन, सरकार थी ये। उसके बाद हमारे यहां जो था निर्बाध विद्युत प्रवाह, निर्बाध क्या होगा कि पीडीएफ भी आपको मिलेगा, तो इसका जो लिखा होना आपके लिए आवश्यक है, ठीक है ना। यहां पर हो जाएगा आपके लिए जो प्रचुर या अपार खनिज भंडार, अपार खनिज भंडार, ठीक। और यहां से हो जाएगा शांत श्रम माहौल, शांत श्रम माहौल, सस्ते श्रमिक, जल की उपलब्धता, हमारे यहां वाटर रिसोर्सेज बहुत है, जल की उपलब्धता, ठीक है। और है यहां पर, पहले इसको समझ लेते हैं। देखिए, जल की उपलब्धता होने से बस काम नहीं चलेगा, मतलब सिर्फ यदि हमारे पास जल है उससे काम नहीं होगा। जल की उपलब्धता तो हो हो, साथ ही साथ आपको यहां पर विभिन्न प्रकार के, जैसे कि मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट, यानी कि विभिन्न बहुउद्देशीय परियोजनाओं का होना आवश्यक है। तो यस, बिल्कुल हमारे पास बहुत सारी बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं। We have number of multipurpose project. तो ये भी हमारे लिए क्या है। अच्छा, इसमें आप लिख सकते हैं, बिल्कुल डेफिनेटली लिखते चलिए सारी चीजें। अब जैसे हमने यहां पर कह दिया तो सरकार के बारे में आपने बता दिया, यहां पर हमने कह दिया निर्बाध विद्युत प्रवाह, तो आप बता दीजिए कि हमारे पास तीन तीन एनटीपीसीज हैं, हमारे पास तीन तीन एनटीपीसीज हैं, कौन कौन सी है? तो हमारे पास हो जाएगा सीपत हो जाएगा, कोरबा में है, ठीक है, लारा में है, रायगढ़, ये आप यहां पर बता दीजिए, ठीक है। खनिज संपदा भंडार है तो आप बताना हमारे पास लोहा, ठीक, आपने बता दिया था एल्यूमिनियम, ठीक है, टिन, ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ठीक। इसके अलावा हमारे पास चूना पत्थर, तो इनकी उपलब्धता हमारे पास अधिक है। ओके, now यहां पर आपने बता दिया शांत श्रम माहौल है, ज्यादा हमको हो हल्ला नहीं करते, ज्यादा इन लोग इस विवादों में नहीं रहते। श्रमिक सस्ते हैं, कहने का तात्पर्य है यहाँ पे अधिक रेट के श्रमिक नहीं मिलते, आपको जल्दी मिल जाते हैं। अच्छा, श्रमिक सस्ते होने से एक ड्रॉबैक है, उस ड्रॉबैक को मैं बताऊंगा। आप सोचें, सोचें मतलब आप कमेंट करें कि सस्ते श्रमिक होंगे लेकिन कुछ चीज में कॉम्प्रो करना पड़ेगा। मतलब आप एक चीज सोचो, एक ऐसा डॉक्टर है जिसकी फीस पांच सौ रुपए है, एक ऐसा डॉक्टर है जिसकी फीस दो सौ रुपए है। अब आप समझें वो कौन डॉक्टर हो सकता है जो पांच सौ लेगा और वो कौन डॉक्टर हो सकता है जो दो सौ लेगा। मतलब दो सौ वाला सस्ता डॉक्टर है, पांच सौ वाला महंगा डॉक्टर है। फर्क किस चीज का है, थोड़ा सा दिमाग में सोचे। वो नेगेटिव पॉइंट है, उसको नेगेटिव में अभी पढ़ाऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप सोचें और सोच के यहां पर आंसर करें। अभी आगे मत बढ़ाओ, don't worry, आगे मिलेगा, मैं बता रहा हूं, बट आप सोचें, वीडियो को थोड़ा पॉज करें कि दिमाग की बत्ती खुलेगी। मैंने फिर से कहा दो सौ रुपए वाला और पांच सौ रुपए वाला, दो सौ रुपए वाला कुछ तो होगा ना कमी, किस प्रकार के श्रमिक बोलेंगे उसको, और पांच सौ वाला, समझ गए? चलिए अभी बताऊंगा, राइट। आइए नेक्स्ट है, यहां पर हमारे पास जो है औद्योगिक अवसंरचनाएं हैं, मतलब औद्योगिक अवसंरचना अच्छे खासे, ऐसा नहीं कि कहीं भी हम उद्योग लगा दे रहे हैं, अवसंरचना जो है हमारे पास बहुत अच्छा खासा है, ठीक ठाक है। और इसके पीछे का भी एक रीजन है भाई, और अवसंरचना विकास के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए हमारे पास सीमेंट, लोहे एंड ऑल इस प्रकार की चीजें हैं, हमको बाहर से नहीं मंगाना पड़ता। मतलब मैं यूं कहूं कि हमारे यहां जैसे चलो गन्ने उद्योग की हमने बात कर ली, वो भी हमारे यहाँ ठीक ठाक है, बढ़िया अच्छा खासा फल फूल रहा है। अगर मैं यूं कहूं कि हमारे यहाँ सीमेंट उद्योग अच्छा खासा ना होता, या हमारे यहाँ पावर प्लांट अच्छा खासा ना होता, या हमारे यहाँ लौह उत्पादन अच्छा खासा ना होता, तो हो सकता है कहीं ना कहीं हमको कॉम्प्रो करना पड़ता। लेकिन हमारे यहाँ तीनों के तीनों जो है वो बड़े स्तर पर और अच्छे स्तर पर होता है, और इसीलिए इसका फायदा भी हमको इस प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर में मिल जाता है। आप कहीं देखिएगा ऐसे क्षेत्र जहां पर सीमेंट वगैरह एंड ऑल इसकी कमी होती है तो घर भी उतने खास ठीक है बनते हैं, पैसा मैंने कहा ना आज के समय में पैसा है तो सब चीजें। जैसे आप बोलोगे सर वैसे में तो बुर्ज खलीफा है वो नहीं बनना चाहिए था, बोले नहीं पैसा है तो पैसा है वहां सब चीजें, फिर वहां पर if and but कुछ नहीं रह जाता, फिर सारी चीजें हैं। मतलब आप रेत में भी आप <laughs> वहां पे खेती कर सकते हो, सब कर सकते हो, पैसा है तो सब है। सो, पैसा को तो हमने हटाई दिया यहाँ पर, ये बाकी चीजें जो हमारे यहाँ उपलब्धता है, we have available all the materials, that's why यहाँ पर जो आपका इंडस्ट्रियल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है यानी कि औद्योगिक अवसंरचना है, ये भी अच्छा खासा देखने को मिलेगा। और कंक्लूजन में फिर इस प्रकार से लिखना है कि यही कारण है कि यहां पर निवेशक यानी कि जितने भी आपके यहां पर जो निवेशक हैं, निवेशक बोले तो जितने भी इन्वेस्टर्स हैं वो आकर्षित होते हैं, और छत्तीसगढ़ में इसलिए औद्योगिक विकास की संभावनाएं, औद्योगिक विकास की संभावनाएं अधिक हैं, संभावनाएं संभावनाएं अधिक हैं। ठीक, ये चीजें आपने यहां पे मेंशन कर देनी है। मेरे ख्याल से यहां तक आप सभी को क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला देखते हैं, डिफिकल्टीज। अब क्या क्या यहां पर समस्या, क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती हैं, समस्याएं, तो समस्याओं पे चलते हैं। समस्या क्या क्या हमारे पास चैलेंजेस, क्या क्या समस्याएं यहां पर आ सकती है। पहला है लेवल ऑफ एजुकेशन, यहां पे शिक्षा का स्तर कम है, शिक्षा का निम्न स्तर। आप बोलोगे सर इससे क्या फर्क पड़ता है, इससे क्या फर्क पड़ता है? बोले भाई बहुत फर्क पड़ता है। कैसे, मैं आपको बता दूं। देखो, और ये जो है ना बाकी चीजों से भी रिलेटेड होते चला जाएगा, आप समझना। हमारे यहां साक्षरता जो है वो लाइक क्या कहना चाहिए कि इस क्षेत्र में, मतलब पर्टिकुलर सेंट्रल रीजन में या मध्य भारतीय क्षेत्र की अगर मैं बात करता हूं तो साक्षरता हमारे यहां कम है। सर इससे इंडस्ट्रियलाइजेशन या औद्योगिक विकास का क्या ही फर्क पड़ेगा? क्या होगा, जैसे मान लेते हैं लैंड एक्विजिशन हो गया, या अपने लोगों को औद्योगिक क्षेत्र में लगाने की बात हो गई, या और भी कुछ ऐसे कारण हो गए, लोगों को थोड़ा सा समझाना मुश्किल होता है। रीजन is that कि वो ट्रेडिशनल चीजों पर ज्यादा फोकस करते हैं कि बजाय वो आपके आने वाले इनोवेटिव चीजों पर ध्यान दें। इंडस्ट्रीज मतलब कहता है इनोवेशंस, इंडस्ट्री का मतलब देखिए अभी भी आप समझें, इंडस्ट्री का जो विकास हो रहा है, जैसे बहुत सारी चीजें कन्वेयर बेल्ट से करी जाती है, ऑटोमेटिक होती है, सीएनसी मशीन्स का यूज करते हैं, और भी तमाम चीजें होती हैं। Education is very very important. और यह भी आप समझिए कि बाहर के ही लोग क्यों लगाएं भाई, क्या हम केवल श्रमिक बनने के लिए हैं? Are we labour only? नहीं ना, हमको भी तो ये चीज करनी है, हमको छोटे उद्योग भी लगाने हैं, जरूरी नहीं कि हम बड़े बड़े उद्योग लगाएं, छोटे मंझोले कुटीर उद्योग एंड ऑल, ये सारी चीजें हम स्थापित करें। और lack of education is yes is the reason भाई, how can you deny. जैसे आप बिहार जैसे क्षेत्रों में जाए वहां पर भी आपका लाइक एजुकेशन का स्तर कम है। आप केरल में जाए वहां पर डबल इंडस्ट्रियल जोन आपको देखने को मिलेंगे, बहुत आठ औद्योगिक क्षेत्रों में से एक केरला में है, वहीं से लगा हुआ, मतलब केरला तिरुवनंतपुरम वाला रीजन है, आपको बैंगलोर चेन्नई वाला रीजन मिलेगा। जितने शिक्षित क्षेत्र है यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन अच्छा खासा हुआ है, ये है फैक्ट है, लोग जानते हैं, लोग अवेयर होते हैं। तो शिक्षा का स्तर कम होना हमारे लिए, और चूंकि राष्ट्रीय स्तर से कम है ना बेटा, आप समझिए राष्ट्रीय स्तर जितना हमारा 74 है उससे तो हम कम है, 70 के आसपास है, तो यह हमारे लिए समस्या है। दूसरा, लैक ऑफ ट्रांसपोर्टेशन यानी कि परिवहन सुविधाओं की कमी, परिवहन सुविधाओं की कमी। बोले सर इससे क्या फर्क पड़ेगा? बिल्कुल फर्क पड़ेगा। परिवहन, परिवहन मतलब देखिए, अब आप बोलोगे सर क्या बात करते हो, हमारे यहां तो सर इतने सारे नेशनल हाईवेज हैं सर, हमारे यहां तो रेलवेज हैं एंड ऑल। बेटा कितने ही रेलवे जोन है तुम्हारे यहां, कितने रेलवे लाइन है? एक रेलवे लाइन है जो कौन सा है आपका, मुंबई हावड़ा, ये ऐसे गई है रायगढ़ होते हुए, है ना, ये आपका राजनांदगांव, दुर्ग, रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, ये ऐसा, ठीक है। ये कौन सा है? मुंबई हावड़ा रेलवे लाइन। फिर एक रेलवे लाइन तुम्हारे यहां से निकल गए इधर जाने के लिए, और एक रेलवे लाइन तुम्हारी इधर दुर्ग से, ये इधर बस, और एक इधर रायपुर से, ये ऐसा महासमुंद के लिए, इधर बीच में कोरबा के लिए बिलासपुर से यहीं से है ना, आप ये ले लीजिए, आगे चांपा से ऐसा, ये कोरबा के लिए। इतना बनाना नहीं है, जस्ट आपकी जानकारी के लिए बताया मैंने। इधर आपका चिरमिरा वगैरह के लिए, ठीक है, ये महासमुंद के लिए, और इधर दल्ली राजरा के लिए। मतलब नेटवर्क जो है वो बड़ा नहीं है दोस्तों, समझना आप। कहने का तात्पर्य यह है, जैसे आप दूसरे स्टेट में जाएं, दूसरे राज्यों में जाएं, तो वहां पे अच्छा खासा नेटवर्क, अच्छा खासा जाल देखने को मिलेगा रेलवेज का। हमारे यहां वैसा नहीं है। मतलब देखिए, ये तो अभी अभी थोड़ा एक्सटेंड हो रहा है, अभी अभी समय, ये तो केवल अपना दल्ली वल्ली तक जाके फिनिश था, ज्यादा दूर था नहीं। फिर धीरे से उसको हमने आगे बढ़ाया, भानु प्रतापपुर किया, भानु प्रतापपुर से अभी अंतागढ़, अंतागढ़ से तारुकी, ऐसा। तो धीरे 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 हो सकता है जगदलपुर को कनेक्ट करें। मतलब जगदलपुर अगर मुझे जाना है, समझना, जगदलपुर यहां पर है, पूरा मैपिंग करने की जरूरत नहीं, आपके समझाने के लिए बता रहा हूं। जगदलपुर जाना है तो भाई मैं राजनांदगांव से, दुर्ग से, रायपुर से नहीं जा सकता, मुझे पूरा ऐसे महासमुंद से ये घूम के उड़ीसा से कैसे आना पड़ता है। मतलब क्यों भाई, ये इतना रास्ता यहां पे हम कनेक्ट नहीं कर सकते। यदि हमको यहां पर जाना है, मान लेते हैं यहां हमको जाना है, ठीक है ना, चिरमिरी वगैरह एंड ऑल यहां जाना है, राजनांदगांव, दुर्ग, रायपुर से हम नहीं जा सकते भाई, हमको पूरा बिलासपुर होके ऐसे जाना पड़ेगा। क्यों भाई, हमको यहां से क्यों रास्ता नहीं है, हम जो है राजनांदगांव से ऊपर इस रूट पे क्यों नहीं बना सकते? तो बेसिक जो रूट्स होते हैं एटलीस्ट वहां पर हमको रेलवेज की आवश्यकता है। और सेम कोरबा के बाद हम इस क्षेत्र पे, यानी कि सरगुजा जो रीजन है हमारे पास, सरगुजा रीजन, ये केवल यहां पर आके रुकेगा आपका, अंबिकापुर से भी ऐसे पूरा घूम के आएगा यहां पर, मतलब ये डायरेक्टली हमको कोई रूट नहीं है। देखिए इसके पीछे का कारण बिल्कुल नो डाउट टेरेन है, पहाड़ियां हैं, और ऐसा भी नहीं कि इतनी ऊंची पहाड़ी की यहां पे नहीं बना सकता है, मेहनत लगेगा, बट जो फैक्ट है सो है, ठीक है। सो हमारे यहाँ रेल रूट्स हैं एंड ऑल, वैसी रोड रूट की भी हम बात करते हैं। आज के समय में धीरे धीरे रोड रूट का विकास हो रहा है, यानी कि सड़क मार्गों का विकास हो रहा है, फिर भी ये उतना या उतना क्या बोलना चाहिए सिग्निफिकेंस नहीं है, उतना हमारे लिए जो है वैल्यूएबल नहीं है जो होना चाहिए। जैसे अभी विशाखापट्टनम से, रायपुर से विशाखापट्टनम हाईवे जो है वो बन रहा है, जब बनेगा तब देखेंगे, बट फिलहाल चैलेंजेस है हमारे लिए। तो ये समस्याएं हैं दोनों तरह की, कौन कौन सी, रोड से संबंधित और आपकी रेल से संबंधित। तो परिवहन साधनों में कमी भी एक प्रकार से कहीं ना कहीं, क्योंकि आप समझे ना जी, जगदलपुर से हर चीज को यदि मुझे रेलवे से होकर लाना है तो मैं ला ही नहीं सकता इस क्षेत्र में। जबकि जगदलपुर जैसा जो बस्तर जैसा जो रीजन है, कितना बड़ा आपका मिनरल्स और इंडस्ट्री से बड़ा आपका रीजन है, आपको हर चीज यहां से घुमा के लाना पड़ेगा। तो ये भी कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज विकास को बाधित करता है। अब जिस पॉइंट की मैं यहां पर बात कर रहा था, जो पॉइंट मैंने आप लोगों को कहा था कि आप होल्ड करके रखना, और इसका जो आंसर मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, उसका आंसर यहां पर आपको समझ आ जाएगा। तो ध्यान से समझते रहिएगा जो चीज मैं यहां पर बताने वाला हूं। अगला जो पॉइंट आपको यहां पर नजर आएगा वो पॉइंट है lack of modern skills and adequate technical skills among local people। मतलब इस पॉइंट का विस्तार कुछ इस प्रकार से है कि यहां पर हमारे पास अपर्याप्त अपर्याप्त कुशल श्रमिक, मैंने कहा ना कुशल, कुशल वर्ड, तो हमारे पास श्रमिकों की कुशलता नहीं है। हम कैसे हैं बेटा यहां पर, हमारे पास जो श्रमिक हैं वो कुशल नहीं है, वो अकुशल हैं। तो अपर्याप्त कुशल श्रमिक, या इसको कह सकते हैं अकुशल श्रमिकों की अधिक संख्या। तो हमारे जो श्रमिक हैं वो ट्रेंड कम है, वो खाली श्रमिक हैं, ट्रेंड नहीं है। तो मैंने कहा जो डॉक्टर ट्रेंड होगा, जो कुशल है वो 500 लेगा, और जो अकुशल है, जो नौसिखिया है, इन शॉर्ट में इसको क्या कह सकता हूं, नौसिखिया। तो ये जो नौसिखिया है, है ना, ये नौसिखिया जो रहते हैं, ये जो लोग हैं बेटा, वो आपको जल्दी मिल जाते हैं, लेकिन इनके काम में भी कहीं ना कहीं आपको फर्क देखने को मिलेगा, ठीक है। ये एक तरीका, मतलब ये एक रीजन। फिर है increase in government royalty on raw materials, कच्चे माल पर अधिक रॉयल्टी लेना आया, कच्चे माल पर अधिक शुल्क, कच्चे माल पर अधिक टैक्स कह सकते हैं अपन। तो ये भी एक समस्या हो जाती है, रॉ मटेरियल पे आप इतना टैक्स निकालो, इतना टैक्स निकालो, सामने वाला बोलेगा अरे यार उससे अच्छा, अच्छा क्या होता है सर, इससे क्या ही फर्क पड़ेगा इंडस्ट्रियलाइजेशन का? बिल्कुल पड़ेगा। मान लेते हैं मैंने निकाला रॉ मटेरियल, कितने में निकाला सर? एक्स रुपीस में। मैंने सामने वाले को बेचा, मुझे टैक्स लग गया बीस परसेंट, तीस परसेंट, व्हाटएवर। अब मैं जब इंडस्ट्रीज वाले को दूंगा जो आधारित है कच्चे माल पर, वो खुद उतने महंगे में खरीदेगा, बोलेगा भाई उससे अच्छा छोड़, काहे लगाऊं इंडस्ट्रीज। समझ आ रहे? दैट इज वाई ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। और अपर्याप्त सरकारी नीति, अपर्याप्त, ठीक है, सरकार अच्छे होने से काम नहीं चलेगा, सरकारी नीति भी आपकी अच्छी होनी चाहिए। उद्योगों के लिए दशाएं, उद्योगों के लिए चीजें, मतलब आप जो रूल्स वगैरह लेकर आते हैं, अच्छा चाहें तो आप इसमें वो डाल सकते हैं, जैसे कि हम इंडस्ट्रियल पॉलिसीज की बात करते हैं, अभी चौबीस नाइनटीन दो हजार उन्नीस से चौबीस, चौबीस के बाद फिर एक नया हमारे पास आएगा, तो आप इसमें इन चीजों को डाल सकते हैं जहां जहां लैक हो रहा है, जो जो चीजें हमारे लिए लैक कर रही है, जो जो चीजें हमारे लिए नुकसान कर रही है। मैंने पहले कहा वही पॉइंट जब अच्छा हो जाता है तो हम उसको फायदे में लिखते हैं, वही पॉइंट जब हमारे लिए बुरा हो जाता है तो हम उसको लॉसेस में लिखते हैं। जैसे परिवहन का हमने यहां पर लिखा है कि फिलहाल हमारे लिए ट्रांसपोर्टेशन, परिवहन सुविधाओं की कमी जो है हमारे लिए समस्या है। हो सकता है आने वाले बीस पच्चीस वर्षों में हमारे लिए यही एक बेस्ट पॉइंट बन जाएगा। पता चल रहा है इतनी सारी रेल लाइंस, इतनी सारी रेल लाइंस हैं, है ना, इतने सारे रोडवेज हैं कि लोग यहां पर आना चाहते हैं, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट हो जाएगा। तो डिपेंड करता है टाइम टू टाइम ये कि आपके लिए प्लस है या फिर माइनस, मतलब आपके लिए पॉजिटिव पॉइंट है या फिर नेगेटिव। सो ओवरऑल आप सभी को ये चीजें समझ आ गई। हमने यहां पर देखी कि क्या-क्या हमारे पास समस्या थी, क्या-क्या हमारे पास डिफिकल्टीज हैं। हमने ये भी देखा कि क्या-क्या हमारे पास औद्योगिक विकास की संभावनाएं हैं, निवेशक कैसे यहां पर आ सकते हैं। हमने यह भी देखा कि छत्तीसगढ़ में ये इंडस्ट्रियल जो आपका ग्रोथ है, साथ ही साथ जीडीपी में जो योगदान है इसका यहां पर कितना है। साथ ही साथ हमने देखा कि किसी क्षेत्र में औद्योगिक विकास होने से किन-किन चीजों का और अन्य विकास होता है। तो इस प्रकार से आपको अपने प्रश्नों को यहां पर समराइज करते हुए लिखना है, आप अपने आंसर यहां पर लिखेंगे। आपको किस और टॉपिक पर ऐसे वीडियो चाहिए आप कमेंट करके हमें बताएं, हम उस पर वीडियो आपके लिए लेकर जरूर आएंगे। तो बने रहे हमारे साथ Competition Community के साथ। थैंक यू सो मच। जय हिंद।